हे गाइस नवाजुद्दीन सिद्दीकी का आलीशान घर तैयार हो चुका है। अभिनेता ने मुंबई में एक बंगला बनवाया है, जो तीन साल में बनकर तैयार हुआ है। खास बात यह है कि इस घर का इंटीरियर डिज़ाइन भी खुद अभिनेता ने किया है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अपने पिता की याद में अपने इस आलीशान घर का नाम नवाब रखा है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अपने करियर की शुरुआत एक चौल से की थी। इतना ही नहीं, यह बात भी किसी से छिपी नहीं है कि एक वक्त था जब गुजारा करने के लिए नवाजुद्दीन ने वॉचमैन तक की नौकरी की है। नवाजुद्दीन का यह शानदार बंगलो मुंबई के अंधेरी में वर्सोवा यानी रोड पर मौजूद है। इस मौके की कई तस्वीरें सामने आई हैं, आप भी देखें, जिनमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी का यह शानदार घर हर तरफ़ से लाइट्स और रोशनी से जगमगा रहा है। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो इस घर की संरचना गाँव में उनके पुराने घर से प्रेरित बताई जा रही है। अब ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि इसी घर पर नवाजुद्दीन की अगली फ़िल्म टीकू वेड्स शेरू की रैप अप पार्टी हुई है, जहाँ कंगना रनौत के साथ फ़िल्म के अन्य क्रू मेंबर्स भी शामिल हुए। हालाँकि कुछ रिपोर्ट्स में यह भी बताया गया है कि नवाजुद्दीन ने हाउस वार्मिंग पार्टी रखी थी, जहाँ कंगना भी नज़र आई। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ और अपना ढेर सारा प्यार TipTop पे बरकरार रखें। Take care.